नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं हम आपका हमारे YouTube channel green organic India पर एक नई जानकारी के साथ। क्या आप चाहते हैं कि आपकी सरसों व गेहूं मंडी में जाते ही बिक जाए, वो भी आपकी पसंद की मंडी में? क्या आप चाहते हैं कि आपकी सरसों व गेहूं का पूरा मूल्य मिले? तो आपको ये काम करवाना पड़ेगा। अगर नहीं किया तो परेशानी होगी। अगर ये काम करवाते हैं तो आपको अलग से प्रोत्साहन राशि भी सरकार द्वारा दी जा रही है। किसान भाइयों को कुछ राज्यों में अभी कुछ समय पहले बाजरा की फसल बेचने में परेशानी आई होगी, क्योंकि बाजरा का न्यूनतम समर्थन मूल्य 1920 रुपये किया गया था और कई राज्यों ने एमएसपी पर बाजरा की खरीद की थी और कईयों ने नहीं की। इसलिए जिन राज्यों ने बाजरा की खरीद एमएसपी पर की गई थी, उन राज्यों में बाजरा बेचने में किसानों को समस्या आई थी, क्योंकि उनको डर था कि कुछ व्यापारी दूसरे राज्यों से सस्ता बाजरा खरीद कर एमएसपी पर उनके यहाँ पर बेच सकते हैं। इस कालाबाजारी को रोकने के लिए meri fasalmerabyora नाम से एक ई पोर्ट ई फसल सूचना पोर्टल शुरू किया ताकि किसानों को परेशानी ना आए। अब वही काम सरकार गेहूं व सरसों के लिए भी करने जा रही है। अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई परेशानी ना आए तो इस वीडियो को पूरा देखें और आप चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है कि आपने जो भी फसल, चाहे वो गेहूं, सरसों या कोई और फसल आपने उसकी बिजाई कर रखी है, तो उससे संबंधित जानकारी को आपको पोर्टल पर अपलोड करना है। पोर्टल का नाम ekharid.in है। अब सवाल यह है कि इस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कौन और कैसे करेगा। पहला तो ये है कि हम खुद भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं अगर हमें इंटरनेट का ज्ञान है तो बहुत ही आसान है। और सरकार प्रति एकड़ दस रुपये का बोनस भी दे रही है अगर कोई किसान खुद ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करता है तो। सिर्फ ekharid.in पर लॉगिन करना है और जो भी वहाँ पर दी गई जानकारी है, मांगी गई है, वो आपको भरनी है, चाहे वो आधार कार्ड से संबंधित है या और डिटेल आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो ये आपको डिटेल पूरी यहाँ पर भरनी है। ये डिटेल आपसे संबंधित है और आपके जो बैंक अकाउंट डिटेल है वो यहाँ पर भर के उसको आप सेव और कंटिन्यू करेंगे तो आगे जो पेज आएगा उस पर यहाँ पर आपको khasra no. और kewat no., किला नंबर वगैरह यानी फसल से संबंधित जानकारी देनी है और उसको सेव कर देना है। तो इस तरह से आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पर हो जाएगा। अगर आप खुद नहीं कर सकते तो दूसरा तरीका है कि आप कॉमन सर्विस सेंटर पर जा सकते हैं, किसी इंटरनेट कैफ़े पे या किसी दूसरे व्यक्ति से जो कि इंटरनेट का ज्ञान है उससे अपना फॉर्म भरवा सकते हैं।
अगर आप ये काम नहीं करवा पाते हैं तो कृषि विभाग के अधिकारी आपकी सहायता के लिए हाजिर हैं। किसान भाई कृषि विभाग के अधिकारी के पास जाकर ऑफलाइन आवेदन भी जमा करा सकते हैं। फॉर्म आपको कृषि विभाग के अधिकारियों के पास से ही मिल जाएंगे, कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। या हो सकता है कि वो खुद आपकी सहायता के लिए गांव में आ सकते हैं, जैसे कि बाजरा रजिस्ट्रेशन के लिए गांव में आकर कृषि विभाग के अधिकारियों ने रजिस्ट्रेशन की थी ताकि किसानों को कोई समस्या न आए। Ekharid.in पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन पच्चीस बारह से शुरू हो चुकी है, इसलिए जल्द से जल्द अपना रजिस्ट्रेशन करवा लें। कृषि विभाग अन्य विभागों के साथ मिलकर एक जनवरी से इकतीस जनवरी तक ऑफलाइन आवेदन लेगा, तो समय पर अपना आवेदन दें और परेशानी से बचें। Thanks for watching green organic India.